दोच्छो जनकारी के अभाव के कारण कई लोग दातों को साफ करने के लिए कई तरह के केम करता है इसका भी दातों पर बुरा परभाव पड़ता है उम्र के साथ कई वर दातों की उपर गंद की चमती चली जाती है जिस कारण दात पिला हो जाता है खाने की गलत आते भी दातों को पिला बना देता है चाई, कॉफी, सोफ ड्रिंक ज्यादा शेवन करने शेवी दात पिला पड़ जाता है एक ऐसा घरेलू पाइवाता रहे हैं जिसकी मदद से दातों का पिला पन हटा सकते हैं पांच मिनट से भी कम समय में इस नूसकी से दातों का काला पन और पिला पन साफ कर सकते हैं इस नूसकी को बड़ी आसानी से त्यार किया जा सकता है संतरे के छिलके और तुलसी, तुलसी के पतों में एंटि-वैक्टिरियल गून होते हैं जो आपके दातों को चमकदार बनाने में मदद करता है। इसे कैसे इस्तमाल करें। इसनोसके को तयार करने के लिए संत्रे के छिलके और तुलसी के पत्तों को धूप में सुखाएं। सुखने के बाद इन्हें पिश कर पौडर को एक डब्वे में रख लें। और रोर सुबा उटकर इस पेश्ट को निम्बू के रस के साथ मिलाकर इससे हर दिन अपने दातों को ब्रस करें। इस उपाई को कुछ दिनों तक लगातार करने से आपके दात पुरी तरह से सफेध हो जाएं। तुलसी दातों का पिलापन दूर करने में बहुत फाइद मन्द होती है। इसके उपयोग से मुह से आने वाली बदूवी गायव हो जाती है। दूसरा है अद्रक और तुलसी सबसे पहले एक अद्रक का पेश तैयर कर लें। और फिल तुलसी के पत्तों को सुखा कर अच्छे से पिसकर आप उसे अद्रक के पेश में मिलाकर दातों में लगाकर रगड़ें। रगड़ने के बाद पेश को दातों में कुछ मिनट के ल जीव जल सकती है तीसरा तरीका है एक ग्लास पानी में आदा निमू का रश मिलाएं इसमें रात वाल दातुन को रख कर छोड़ दें सुवा इसी दातुन का इस्तमाल करें इससे दातों का पिलापन समाफ्थ हो जाएगा अगर प्रती दिन दातों नहीं कर सकते तो शप्ता में एक दिन दातों अवश्च करें इससे दात और मशूरे स्वस्थ वा मजबूत भी होते हैं